Hello friends, welcome to the YouTube channel. आज का इस वीडियो में हम लोग देखने वाला है chillers में क्या क्या सेफ्टी डिवाइस लगा रहता है और उसका फंक्शन क्या है। आज का इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल देखने वाला है। तो मैंने 10-15 सेफ्टी डिवाइस को सेलेक्ट करके रखा है, उसमें से थोड़ा सेफ्टी डिवाइस का बारे में आज का इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेगा। उसका जो जो भी बाकी जो सेफ्टी डिवाइस है उसमें दूसरा एक वीडियो बनाएगा, सेकंड पार्ट बनाएगा, उसमें ऐड करेगा। ओके, अगर आप HVAC फील्ड में नया है तो आपको जो ये जो वीडियो है आपको ज़रूर यूज़फुल हो जाएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं chillers में क्या क्या सेफ्टी डिवाइस लगा रहते हैं। chillers में सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलेगा Earth leakage Relay है। ये आपको देखने के लिए मिलेगा आपको मेन चिल्लर का जो मेन इनकमर सप्लाई है उसका साथ में ये जो Earth leakage Relay आपको देखने के लिए मिलेगा। ये देख सकते हैं एक Earth leakage Relay है। ये आपको डिफरेंट डिफरेंट मॉडल का डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड का आपको देखने के लिए मिलेगा। इसका साथ में एक सी बी सी टी कनेक्ट किया है। ये देख सकते हैं ये जो राउंड वाला दिखते हैं सी बी सी टी है, वो Relay का साथ में कनेक्ट किया है। ये सी बी सी टी का अंदर से तीनों फेस आया हुआ है। देख सकते हैं आप आर वाई बी फेस ये जो सी बी सी टी का अंदर से आया हुआ है। तो अपना जो chillers में है बहुत सारा इलेक्ट्रिकल डिवाइस लगा रहता है, जैसा कि सोलिनॉइड कॉइल्स, ये क्रैंककेस हीटर, कंप्रेसर, तो इसी तरह का बहुत सारा इलेक्ट्रिकल डिवाइस chillers में लगा रहेगा। तो चिल्लर के जो जो भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस में कहीं पे भी कुछ Earth leakage हो गया तो फॉर एग्जांपल बोलेगा तो chillers में कंडेंसर फैन मोटर का वाइंडिंग यूनिट का बॉडी में टच हो गया, नहीं तो कोई भी फेस का जो फेस वायर का इंसुलेशन ख़राब हो गया और अर्थ का साथ में टच हो गया, तो उसी सेम टाइम में ये जो Relay है वो Earth leakage को सेंस करेगा। इसका जो कंट्रोल वायरिंग अपना जो चिल्लर का जो एमसीबी है, एमसीसीबी है, नहीं तो एसीबी है, उसका साथ में किया रहेगा। तो ये जो Relay Earth leakage को सेंस करेगा तो ये जो मेन इनकमर सप्लाई है, इनकमर सप्लाई को ट्रिप करेगा। यूनिट में ज़्यादा ख़राब होने के पहले ये ट्रिप कराएगा, अपने जो चिल्लर को आइसोलेट करेगा। तो ये होता है Earth leakage Relay का फंक्शन। तो ये जो Earth leakage Relay में है आपको इसका tripping current, earth leakage current आपको सेट कर सकते हैं और उसका जो टाइमिंग भी सेट कर सकते हैं, और इसमें आपको टेस्ट बटन और रीसेट बटन भी आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा। ये जो Relay एक बार ट्रिप हो गया तो Relay को रीसेट करने के बाद में फिर आपको ये मेन इनकमर को चालू कर सकते हैं, नहीं तो जब तक ये रीसेट नहीं करेगा आपको मेन इनकमर चालू नहीं रहेगा। तो एक बार ट्रिप हो गया तो आपको ये Relay रीसेट करना पड़ेगा, उसका बाद में ये जो ब्रेकर है उसको चालू करने का है। चिल्लर का जो दूसरा सेफ्टी डिवाइस है phase failure Relay. ये जो phase failure phase failure relay आपको अलग अलग नाम पे भी देखने के लिए मिलेगा चिल्लर का पैनल में। Under voltage relay, single phase preventer, इसी तरह नाम पे आपको चिल्लर का पैनल में आपको ये ये जो डिवाइस देखने के लिए मिलेगा। इसका जो फंक्शन ये होता है, अपना जो chillers में थ्री फेस का कंप्रेसर रहेगा और कंडेंसर फैन मोटर रहेगा। तो ये जो थ्री फेज का जो डिवाइस है कंप्रेसर नहीं तो कंडेंसर फैन मोटर, इसमें ये लाइन में अपने जो चिल्लर का जो लाइन में कोई भी एक phase failure हो गया, आर वाई बी फेस में कोई भी एक phase failure हो गया तो दो फेस में मोटर नहीं तो कंप्रेसर चलेगा तो उसका वाइंडिंग जाएगा। तो ये एक लाइन में कोई भी एक phase failure हो गया तो, तो ये सेंस करेगा, अपने जो फेस प्रिवेंटर सेंस करेगा, अपना चिल्लर को बंद कराएगा। मोटर का वाइंडिंग और कंप्रेसर का वाइंडिंग जाने के पहले ये ट्रिप कराएगा। तो ये प्रोटेक्शन देता है, सिंगल phase failure का प्रोटेक्शन देता है। और भी प्रोटेक्शन ये प्रोवाइड करता है, जैसा कि अपने जो चिल्लर का जो डिज़ाइन वोल्टेज है उससे बहुत कम वोल्टेज भी आएगा तो वाइंडिंग का प्रॉब्लम है, कंप्रेसर का और मोटर का वाइंडिंग का प्रॉब्लम है। और ज़्यादा वोल्टेज भी आएगा तो वो डिज़ाइन वोल्टेज का ज़्यादा वोल्टेज भी आएगा तो कंप्रेसर का वाइंडिंग में और मोटर का वाइंडिंग जाने के चांस है। तो ये पूरा मॉनिटरिंग करने के लिए ये लगाता है। इसमें हमको इसमें सेट कर सकते हैं, अंडर वोल्टेज का सेटिंग रहेगा और ओवर वोल्टेज का सेटिंग रहेगा, और ये जो सारा सेटिंग इसमें सेट कर सकते हैं। और ये जो Relay है फेज सीक्वेंस का भी प्रोटेक्शन देता है। ए, कोई कंप्रेसर ऐसा है जैसा कि स्क्रू कंप्रेसर वगैरह ऐसा है, उसका जो रोटेशन चेंज हो गया तो कंप्रेसर डैमेज होएगा। तो इनकमर सप्लाई में है उसका फेज सीक्वेंस बराबर नहीं आएगा तो भी ये सेंस करेगा। आर वाई बी सीक्वेंस जो है वो बराबर नहीं आएगा तो भी ये सेंस करेगा, चिल्लर को ट्रिप करेगा। तो ये जो phase failure Relay है अंडर वोल्टेज का प्रोटेक्शन देता है, वो ओवर वोल्टेज का प्रोटेक्शन देता है, phase failure relay phase failure का प्रोटेक्शन देता है और फेज सीक्वेंस का प्रोटेक्शन देता है। तो ये हो गया सिंगल फेज प्रिवेंटर का फंक्शन। चिल्लर का जो तीसरा सेफ्टी डिवाइस है मैकेनिकल फ्लो स्विच। ये जो मैकेनिकल फ्लो स्विच आपको हर चिल्लर में ये सेफ्टी डिवाइस देखने के लिए मिलेगा। एक कॉमन एक सेफ्टी डिवाइस है, इंपॉर्टेंट सेफ्टी डिवाइस है। ये जो मैकेनिकल फ्लो स्विच चिल्लर में इंस्टॉल किया रहेगा, लिविंग वाटर लाइन में, ये जो चिल्लर का जो लिविंग वाटर लाइन है उसमें ये जो मैकेनिकल फ्लो स्विच इंस्टॉल किया रहेगा। नहीं तो अगर वाटर कूल्ड कंडेंसर है चिल्लर में तो वो वाटर कूल्ड कंडेंसर का लिविंग वाटर लाइन में ये जो मैकेनिकल फ्लो स्विच आपको देखने के लिए मिलेगा। ओके, इसका जो फंक्शन ये होता है चिल्लर में, कूलर में नहीं तो वाटर कूल्ड कंडेंसर में इसका पानी का जो सर्कुलेशन है वो मॉनिटरिंग करने के लिए, क्योंकि चिल्लर चलने के टाइम में इवापोरेटर में, चिल्लर का इवापोरेटर में नहीं तो कंडेंसर में, अगर वाटर कूल्ड कंडेंसर है तो कंडेंसर में कंटिन्यूस पानी का फ्लो रहना चाहिए। इनकेस वाटर फ्लो नहीं है प्रॉपर तो उसमें सिस्टम में अगर इवापोरेटर में अगर वाटर फ्लो फेलियर हो गया कोई भी वजह से, इसका जो चिल्ड वाटर बंद हो गया, पंप बंद हो गया, तो वाटर फ्लो अगर कूलर में नहीं है तो कंप्रेसर में लिक्विड जाने के चांस है और इवापोरेटर में फ्रीजिंग होने के चांस है, तो ये पूरा सिस्टम को डैमेज करेगा। तो ये पूरा अवॉइड करने के लिए ये फ्लो स्विच लगाते हैं। अगर कंडेंसर में वाटर फ्लो नहीं है तो वो हाई प्रेशर में जाने के लिए चांस है। ओके, तो हाई प्रेशर में ट्रिप हो जाएगा। तो इसी तरह प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए जो वो मैकेनिकल फ्लो switch लगाता है, क्योंकि कंटिन्यूस पानी का जो फ्लो है वो मॉनिटरिंग करने के लिए ये मैकेनिकल फ्लो switch चिल्लर में, इवापोरेटर में, इवापोरेटर का जो लिविंग वाटर लाइन है, नहीं तो कंडेंसर वाटर का जो आउटलेट लाइन है उसमें इंस्टॉल करता है मैकेनिकल फ्लो switch. तो कोई भी वजह से चिल्लर का जो कूलर में वाटर फ्लो फेलियर हो गया, नहीं तो कंडेंसर में वाटर फ्लो को फेलियर हो गया, तो ये सेंस करके पूरा चिल्लर को बंद कराएगा। चिल्लर का जो दूसरा सेफ्टी डिवाइस है over load Relay. ये जो over load Relay आपको देखने के लिए मिलेगा चिल्लर में, कंप्रेसर का जो कॉन्डक्टर है उसमें इंस्टॉल किया रहेगा, नहीं तो कंडेंसर फैन मोटर है उसका जो कॉन्डक्टर है उसका साथ में ये जो over load Relay इंस्टॉल किया रहेगा। ये जो over load Relay का फंक्शन ये होता है, चिल्लर का जो कंप्रेसर है नहीं तो कंडेंसर फैन मोटर है उसको ओवरलोड से प्रोटेक्ट करने का काम ये over load Relay करता है। तो कोई भी वजह से अपने जो कंप्रेसर नहीं तो condenser fan motor high ampere लेगा, हमको ये जो Relay में है उसका जो रेटेड लोड एम्पियर सेट कर सकता है। जो एम्पियर इसमें सेट करता है उससे ज़्यादा एम्पियर फैन मोटर नहीं तो कंप्रेसर ड्रॉ करेगा, तो सेम टाइम में ये जो over load Relay है वो ट्रिप करेगा। तो कोई भी वजह से आर वाई बी फेस में कोई भी एक phase failure हो गया तो, तो भी ये मोटर नहीं तो कंप्रेसर हाई एम्प्स लेगा और मोटर वाइंडिंग जाने का चांस है, नहीं तो कुछ भी मैकेनिकल पार्ट्स में कुछ स्टक है तो उसी टाइम में भी हाई एम्पियर लेने का चांस है। ओके, तो उसी वक्त में ए, मोटर नहीं तो कंप्रेसर ज़्यादा हाई एम्पियर लेके ज़्यादा ख़राब होने के पहले ये जो Relay है वो हाई एम्पियर को सेंस करेगा, ये सिस्टम को ट्रिप कराएगा। तो ये होता है over load Relay का फंक्शन। चिल्लर का जो पांचवा सेफ्टी डिवाइस है सीटी, नहीं तो करंट Transformer. ये जो राउंड वाला जो दिखता है ये करंट Transformer है। ये आपको चिल्लर में देख सकते हैं, ये चिल्लर का जो कंप्रेसर है उसका आर वाई बी फेस का साथ में ये जो करंट Transformer इंस्टॉल किया रहेगा। देख सकते हैं ये जो सीटी इंस्टॉल किया है, एक कंप्रेसर का पावर वायरिंग जाता है आर वाई बी फेस का साथ में ये जो करंट Transformer इंस्टॉल किया है। इसका मेन काम होता है कंप्रेसर का जो एम्पियर है उसका रनिंग का रनिंग में कंप्रेसर का एम्पियर को मॉनिटरिंग करना। तो इनकेस ये जो करंट Transformer है यूनिट का कंट्रोलर का साथ में उसका जो वायरिंग किया रहेगा, तो ये यूनिट का कंट्रोलर में आपको इसका एम्पियर, कंप्रेसर का एम्पियर देख सकते हैं। ये देख सकते हैं ये चिल्लर का यूज़र इंटरफेस बोर्ड है। इसका, इसमें आप देख सकते हैं कंप्रेसर का line one, line two, line line three का एम्पियर इसमें देख सकते हैं। उसका नीचे कंप्रेसर कितना परसेंटेज लोड में चलता है वो भी आपको दिखता है, वो भी करंट Transformer से मिलता है। ये जो यूनिट का जो कंट्रोलर में है कंप्रेसर का फुल लोड एम्पियर भी सेट किया रहेगा। तो कोई भी वजह से जो चिल्लर में जो कंप्रेसर है इसका कंप्रेसर का ampere rated load ampere unit में जो कंट्रोलर में सेट किया है एम्पियर, उससे ज़्यादा एम्पियर कंप्रेसर लेगा तो ये कंट्रोलर वो सेंस करेगा। सेम टाइम में वो हाई एम्पियर में हाई एम्पियर का जो अलार्म आएगा वो ट्रिप करेगा, कंप्रेसर को ट्रिप कराएगा। और कंप्रेसर जो है एक मिनिमम एम्पियर नहीं लेगा तो भी ये ट्रिप करेगा, हाई एम्पियर में भी ट्रिप करेगा। अगर कंप्रेसर एम्पियर नहीं लेगा तो भी ये अलार्म देगा। कोई भी वजह से कॉन्डक्टर एनर्जाइज नहीं हुआ, स्टार्टिंग का टाइम में कॉन्डक्टर एनर्जाइज नहीं हुआ, नहीं तो R Y B phase loss हो गया तो भी ये एम्पियर रीड नहीं करेगा, तो उसी टाइम में भी ये ये जो है अलार्म देगा चिलर में। और कोई सीटी जो है वो फेस रिवर्स का भी प्रोटेक्शन देता है। कोई भी वजह से R Y B phase sequence change हो गया तो भी ये सेंस करके चिल्लर को ट्रिप करता है, फेस रिवर्स में आपको चिल्लर को ट्रिप कराएगा। तो ये करंट Transformer का फंक्शन हो गया। आपको यूज़र इंटरफेस मोड में आपको चिल्लर का जो डिस्प्ले बोर्ड में कंप्रेसर का एम्पियर देख सकते हैं और उसका कंप्रेसर कितना परसेंटेज में चलता है वो देख सकते हैं। और हाई एम्पियर का प्रोटेक्शन देता है, लो एम्पियर का प्रोटेक्शन देता है और किसी सीटी फेस रिवर्स का भी प्रोटेक्शन देता है। तो ये हो गया करंट Transformer का function. Number six oil level sensor है। ये जो oil level sensor चिल्लर में आपको देखने के लिए मिलेगा, चिल्लर का जो ऑयल सेपरेटर है उसमें इंस्टॉल किया रहेगा, नहीं तो कंप्रेसर का जो क्रैंककेस है उसमें ये जो oil level sensor install किया रहेगा। इसका काम होता है ऑयल सेपरेटर में नहीं तो कंप्रेसर में oil level मॉनिटरिंग करने के लिए ये जो oil level sensor install करता है। ओके, तो आप सबको मालूम है ये जो कंप्रेसर चलने के टाइम में कंप्रेसर में कंटिन्यूस ऑयल लुब्रिकेशन रहना चाहिए। अगर कोई भी वजह से कंप्रेसर में नहीं तो ऑयल सेपरेटर में जो ऑयल नहीं है तो कंप्रेसर डैमेज होएगा, तो वो अवॉइड करने के लिए ये जो oil level sensor install करते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है जो कंप्रेसर में नहीं तो ऑयल सेपरेटर का जो ऑयल है वो लाइन में जाता है, रिटर्न नहीं आता है कभी-कभी। तो ओके, कभी कभी ये ऑयल लीक होता है तो उसी टाइम में जो oil level है कम होता है ऑयल सेपरेटर में, नहीं तो कंप्रेसर का क्रैंककेस में oil level कम हो जाएगा, कंप्रेसर डैमेज होएगा। तो ऑयल सेपरेटर में कोई भी वजह से oil level कम हो गया तो एक मिनिमम oil level नहीं है तो इसका जो कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा और चिल्लर में अलार्म आ जाएगा लो oil level बोल के। तो इसी तरह से कंप्रेसर को ये प्रोटेक्ट करता है। Number seven high pressure switch है, नहीं तो HP switch है। ये जो हाई प्रेशर स्विच आपको देखने के लिए मिलेगा हर चिल्लर में, ये जो हाई प्रेशर स्विच देखने के लिए मिलेगा। ये एक इम्पोर्टेंट सेफ्टी डिवाइस है। तो ये हर चिल्लर में ये जो हाई प्रेशर स्विच इंस्टॉल किया रहेगा। ये चिल्लर में जो है सर्किट का जो हाई प्रेशर साइड है, नहीं तो डिस्चार्ज साइड में ये जो हाई प्रेशर स्विच इंस्टॉल किया रहेगा। कोई चिल्लर में एक से ज़्यादा भी इंस्टॉल किया रहेगा, दो दो इंस्टॉल किया रहेगा। स्क्रू कंप्रेसर्स में वगैरह आपको एक दो ये हाई प्रेशर switch इंस्टॉल किया देखने के लिए मिलेगा। इसका जो काम होता है सर्किट को जो हाई प्रेशर से प्रोटेक्ट करता है, हाई डिस्चार्ज प्रेशर से ये जो हाई प्रेशर switch सर्किट को प्रोटेक्ट करता है। तो कोई भी वजह से सर्किट का जो डिस्चार्ज प्रेशर है वो अबनॉर्मली इंक्रीज होएगा तो वो हो सकता है कंडेंसर फैन मोटर नहीं चलता होगा, नहीं तो उसका जो कंट्रोलर है, कंडेंसर फैन मोटर का जो कंट्रोलर है वो प्रॉपर काम नहीं करता होगा, नहीं तो डिस्चार्ज प्रेशर ट्रांसड्यूसर है वो मोर फंक्शनिंग होता है। तो उसी टाइम में सर्किट का जो डिस्चार्ज प्रेशर अबनॉर्मल ऊपर जाएगा तो ये जो हाई प्रेशर switch है ये ट्रिप हो जाएगा। तो उसी टाइम में चिल्लर में आ जा अलार्म आ जाएगा, हाई प्रेशर switch का अलार्म आएगा और अपना जो सर्किट को प्रोटेक्ट करेगा। ज़्यादा प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर से जो सिस्टम ब्लास्ट होता है कभी कभी, नहीं तो उसका जो रिलीफ वाल्व है वो ओपन होता है, तो उसी वो जो प्रॉब्लम से ये जो हाई प्रेशर switch प्रोटेक्ट करता है। Number eight low pressure switch है, नहीं तो Lp switch है। ये जो Lp switch आपको देखने के लिए मिलेगा सर्किट का जो सक्शन साइड है, सक्शन साइड में ये जो लो प्रेशर switch इंस्टॉल किया रहेगा। इसका काम यह होता है कंप्रेसर का जो सर्किट का जो है ये सक्शन प्रेशर को मॉनिटरिंग करने के लिए ये जो लो प्रेशर switch इंस्टॉल करता है। तो सिस्टम में कोई भी वजह से गैस लीक हो गया, नहीं तो एक्सपांशन वाल्व ओपन नहीं हो रहा है प्रॉपरली, और नहीं तो liquid line solenoid valve open नहीं हुआ कोई भी वजह से, नहीं तो पंप बंद हो गया, चिल्ड वाटर पंप बंद हो गया, फ्लो नहीं है, तो उसी वक्त में जो अपना जो सर्किट का जो सक्शन प्रेशर है अब नॉर्मली नीचे जाएगा। ये जो switch में सेट किया रहेगा प्रेशर, फैक्ट्री सेटिंग रहेगा, उसमें जो भी उस पर जो सेटिंग है उसका नीचे सक्शन प्रेशर जाएगा, ये इसका switch है, इसका जो कॉन्टैक्ट ओपन आ जाएगा, अपना जो चिल्लर को ट्रिप कराएगा। तो कंप्रेसर में ज़्यादा प्रॉब्लम होने के पहले ये जो लो प्रेशर switch है कंप्रेसर को ट्रिप कराएगा। तो ये होता है ये लो प्रेशर switch का फंक्शन। तो फ्रेंड्स आज का जो वीडियो में इतना ही है। इसका जो बाकी जो भी सेफ्टी डिवाइस आता है ये अगले एक पार्ट बनाएगा मैंने सेफ्टी डिवाइस का, तो उसमें ऐड करेगा। तो आज जितना भी सेफ्टी डिवाइस मैंने बोला है, आठ सेफ्टी डिवाइस का बारे में डिस्कस किया। ऐसा ज़रूरी नहीं है ये जो आठ सेफ्टी डिवाइस हर चिल्लर में आ जाएगा। इसमें से जो है हाई प्रेशर switch और मैकेनिकल वाटर फ्लो switch जो है ये हर चिल्लर में आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी जो भी सेफ्टी डिवाइस है किसी चिल्लर में लगाता है, किसी चिल्लर में नहीं लगाता है, इसी तरह है। तो उम्मीद है आज का जो वीडियो आपको यूज़फुल हो गया रहेगा। Thank you for watching the video.